Hello and welcome to YCZ classes. बच्चों, आज के लेक्चर में हम न्यूट्रॉन्स के बारे में जो है वो पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले वाला लेक्चर जो था वो हमने टेक्सचुअल क्वेश्चंस किए थे ऑन पेज नंबर 49। इसी पेज के जो ये चार क्वेश्चंस आपको दिखाई दे रहे हैं, ये चार क्वेश्चंस हमने किए थे। तो इसके, इससे पहले जो आ, हमने पढ़ा था, आ, हमने मॉडल्स ऑफ एटम भी पढ़ा, जिसमें हमने थॉमसन्स मॉडल ऑफ एटम पढ़ा, ठीक है। उसके बाद हमने जो है रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम पढ़ा, और उसके बाद जो है हमने बोहर्स मॉडल ऑफ एटम पढ़ा। और उससे पहले मैंने आपको कहा था बेटा कि ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं, यानी जो आपके यूनिट का नाम है structure of atom, by the term structure of atom मैंने आपको बड़ी बार बताया कि हम ये मतलब समझते हैं कि जो एटम के अंदर सब एटॉमिक पार्टिकल्स के बारे में हमें जानकारी मिली कि एटम जो है, डाल्टन का कहना था कि एटम जो है यही सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, इनडिविजिबल पार्टिकल है, लेकिन मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी ने डिनाई किया इसको। मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी ने कहा कि नहीं, जो एटम है ये इनडिविजिबल नहीं है, बल्कि ये एक डिविजिबल पार्टिकल है और उसमें मोर देन 35 सब एटॉमिक पार्टिकल जो है वो प्रेजेंट हैं, और इन विच जिसमें जो है बेटा मो, मोस्ट इंपॉर्टेंट वन जो है वो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और neutron है। तो हमने प्रीवियस लेक्चर्स में जो है वो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में पढ़ा है, अच्छे से पढ़ा है, और आज हम आपको जो है neutron के बारे में यहाँ पर आज के लेक्चर में हम आपको जानकारी देंगे। तो देखिए बेटा, neutron के बारे में यहाँ पे जो आज का लेक्चर हम शुरू कर रहे हैं इन 1932। हाँ, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आपकी नॉलेज में ये बात होनी चाहिए कि न्यूट्रॉन्स जो डिस्कवर हुए हैं ये रेडियो एक्टिविटी फिनोमिना के बाद हुए हैं बेटा। रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी जो फिनोमिना है ये हेनरी बैक्यूरल ने, ठीक है, Henry, professor Henri Becquerel, professor Henri Becquerel ने इन 1896 में डिस्कवर किया था, ठीक है। अब आप बताएंगे सर रेडियो एक्टिविटी क्या है। रेडियो एक्टिविटी एक ऐसा, ऐसे फिनोमिना को हम कहते हैं जिसमें कुछ एलिमेंट्स जो हैं, जैसे यूरेनियम है, जैसे थोरियम है, जैसे रेडियम है, ये अपने आप जो है वो रेडिएशंस एमिट करते रहते हैं। क्या करते हैं? रेडिएशंस, रेजेस जो हैं वो छोड़ते रहते हैं। तो ऐसे एलिमेंट्स को बेटा रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स कहा जाता है और इस फिनोमिना को हम रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। क्लियर है? तो रेडियो एक्टिविटी जब 1896 में डिस्कवर हुई, उसके बाद जो चैडविक थे, चैडविक ने 1932 में ये प्रूफ किया, मतलब डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा उन्होंने और मॉडिफाई किया और आगे से आगे इन्होंने उसको इम्प्रूव किया, उसमें और इम्प्रूवमेंट लाई और उन्होंने ये भी बता दिया कि रेडियो एक्टिविटी के जस्ट डिस्कवर होने के बाद चैडविक 1932 ये प्रूव करते हैं कि डिस्कवर करते हैं another subatomic particle which had no charge, और ये है कहते हैं कि इस सब एटॉमिक पार्टिकल का जिसका नाम neutron है, इसका कोई चार्ज नहीं है and has a mass nearly equal to that of a proton, और इसका मास जो है वो प्रोटॉन के जैसा है। इसका मास जो है वो जैसे हमने प्रोटॉन जिसको हम पॉजिटिवली चार्जेड पार्टिकल कहते हैं उसके बराबर जो है इसका मास माना जाता है। ऐसा कहना है यहाँ पे चैडविक का, जो थर्टी टू में इस थर्ड एटॉमिक सब एटॉमिक पार्टिकल यानी neutron को डिस्कवर करते हैं। क्लियर है बेटा? It was eventually named as neutron. और इस ऐसे सब एटॉमिक पार्टिकल का जो न्यूट्रल इन कैरेक्टर है और जिसका मास जो है nearly equal to that of proton है, इसका नाम जो चैडविक देते हैं वो देते हैं neutron. सो इस पार्टिकल को नाम मिलता है neutron का चैडविक के द्वारा। तो neutrons are present in the nucleus of all atoms. ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा कि जो neutron है, अब ये neutron जो है ये भी एक सब एटॉमिक पार्टिकल्स में से एक सब एटॉमिक पार्टिकल है। तो ये जितने भी एटम्स हैं एलिमेंट्स के, उनके न्यूक्लियस में ये प्रेजेंट होता है। This is very important point. जैसे मान लीजिए कि जो एलिमेंट्स के एटम्स जो हैं, और आपको पता है एटम एज अ होल जो है वो स्फेरिकल होता है, और वहाँ पर, पर जो है इसके सेंट्रल पार्ट पे, जैसे आपने रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम पढ़ा, वहाँ पे न्यूक्लियस होता है बेटा। तो इस न्यूक्लियस में ऑल एटम्स में जो है ये neutron जो है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। लेकिन एक एक्सेप्शन है यहाँ पे, एक्सेप्ट हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के अलावा। अब ये ज़रा बड़ा ज़रूरी जानना है यहाँ पर आपको कि हाइड्रोजन क्यों यहाँ पर एक्सेप्शन है, हाइड्रोजन के न्यूक्लियस में क्यों नहीं जो है वो neutron पाया जाता है। देखो मैं आपको बताऊं कि हाइड्रोजन जो हम बात करते हैं ना, आम तौर पे जिस हाइड्रोजन की हम बात करते हैं, अगर देखा जाए बेटा तो आपको मालूम होना चाहिए एलिमेंट हाइड्रोजन जो है ये तीन आइसोटोपिक फॉर्म्स में जो है वो एग्जिस्ट करता है, थ्री आइसोटोपिक फॉर्म्स में। और आपको मैं बताता चलूँ कि आइसोटोप्स आपको मालूम भी होना चाहिए, मैंने आपको बताया भी है पीछे, लेकिन अगर नहीं तो आप फोकस करेंगे अभी कि मैं क्या बोलूँगा। आइसोटोप्स ऐसे एलिमेंट्स को हम कहते हैं जिनका एटॉमिक नंबर, जिनका एटॉमिक नंबर जो है वो सेम होता है और डिफ़र वो करते हैं, यानी उनका मास नंबर जो है वो डिफरेंट होता है। Atomic number same but mass number जो है वो डिफरेंट होता है। तो जिन एलिमेंट्स में ऐसा आपको दिखाई दे वो उन, उनको हम क्या कहते हैं, ये आइसोटोप्स ऑफ that element कहते हैं, यानी एटॉमिक नंबर सेम और मास नंबर डिफरेंट। जैसे हाइड्रोजन की अगर हम बात करें तो हाइड्रोजन के ऑब्जर्वर्ड जो आइसोटोप्स हैं वो तीन हैं। एक को हम कहते हैं इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं एच वन वन, ठीक है। यानी आपको मैंने जनरली बताया था कि अगर हम एक्स एक जनरल सिंबल लेते हैं किसी भी एलिमेंट के एटम के लिए, तो बेटा उसका एटॉमिक नंबर जो है ये लेफ्ट साइड होती है, ये राइट साइड होती है, ये लेफ्ट साइड का लोअर पार्ट होता है, ये लेफ्ट साइड का अपर पार्ट होता है। तो लेफ्ट लोअर पे हम एटॉमिक नंबर लिखते हैं जिसको जेड से डिनोट करते हैं, और लेफ्ट अपर पे हम एटॉमिक मास लिखते हैं जिसको हम ए से जनरली डिनोट करते हैं। ये आपने याद रखना है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर भी ये चीज़ लिखी कि हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप जो हैं, इसका पहले वाले का एटॉमिक नंबर मैंने वन लिखा तो एटॉमिक मास भी इसका वन लिखा। फिर दूसरा वाला आइसोटोपिक फॉर्म जो हाइड्रोजन का मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, उसका एटॉमिक नंबर वन है तो एटॉमिक मास जो है वो दो है। फिर तीसरा जो है वो उसका एटॉमिक नंबर भी वन है और एटॉमिक मास जो है वो तीन है। क्योंकि देखो मैंने डेफिनेशन जो आपको बताई बच्चों, कि जो ये आइसोटोप्स होते हैं इनका एटॉमिक नंबर जो होता है वो सेम होता है। मतलब जिस एलिमेंट के आइसोटोप्स की आप बात करते हो, यानी हम बात करते हैं जैसे मैं हाइड्रोजन के हाइड्रोजन एलिमेंट के आइसोटोप्स की बात करता हूँ तो हाइड्रोजन में जितने आइसोटोप्स हैं यानी वो आइसोटोप्स कितने हैं, तीन हैं, तो तीनों के तीनों में जो आपको एटॉमिक नंबर मिलेगा जो कि हम लेफ्ट लोअर में लिखते हैं तो वो वन वन ही मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन एटॉमिक मास जो है ये इनका डिफरेंट आ रहा है, यहाँ पे इसका वन आ रहा है, इस वाले का टू आ रहा है और इस वाले का थ्री आ रहा है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आइसोटोप्स के बारे में आपको बताऊं कि only and only hydrogen element element is isotope has has the special names. ये आप याद रखेंगे, सिर्फ वाहिद एक ऐसा एलिमेंट है जो कि हाइड्रोजन है जिसके आइसोटोप्स के लिए whose isotopes have have special names, जिसके आइसोटोप्स के लिए क्या है, स्पेशल नेम्स हैं बेटा। वो स्पेशल नेम्स क्या हैं, ये जो एच वन वन है इसको हम कहते हैं प्रोटियम, क्या कहते हैं हम इसको, प्रोटियम। और एच वन टू वाले को हम कहते हैं deuterium, D E U T E R I U M, deuterium. और बेटा एच वन थ्री को हम कहते हैं ट्रिटियम या बोलते हैं ट्राइटियम। ट्राइटियम पढ़ो आप एच वन एच वन थ्री को, या फिर आप इसको ट्रिटियम भी बोल सकते हो जनरली, ठीक है, T R I T I U M, tritium. अब जो एच वन वन वाला आइसोटोप है जिसको हम प्रोटियम कहते हैं, नॉर्मल जो अब हम हाइड्रोजन कभी भी लिखते हैं, जैसे कहीं रिएक्शन में लिखना होगा, जैसे मैंने हाइड्रोजन और नाइट्रोजन का रिएक्शन लिखना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रिएक्शन लिखना है, यानी कहीं पे भी जब हमने हाइड्रोजन लिखना होता है तो हम बेटा वहाँ पर इसी प्रोटियम को लिखते हैं एच वन वन वाले केस को। क्यों? क्योंकि इन तीन आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन में से जो सबसे ज़्यादा अकर करता है, जो सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है, ग्रेटर जिसका अबंडेंस जो है, जिसकी प्रेजेंस जो है वो सबसे ज़्यादा होती है इस प्रोटियम की, यानी 99 पॉइंट समथिंग ये प्रेजेंट होता है, अकर करता है। तो इसलिए ऑर्डिनरी हाइड्रोजन जो हमारा होता है वो यही प्रोटियम ही होता है। तो आप देखो बेटा यहाँ पर, यहाँ मैं इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये बता, हाँ ड्यूटेरियम के भी लिए भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि ये जो दूसरा वाला है एच वन टू बेटा उसको कहते हैं ड्यूटेरियम, क्या कहते हैं, ड्यूटेरियम। और एच वन टू वाले आइसोटोप ड्यूटेरियम को बेटा हम हैवी हाइड्रोजन भी कहते हैं, इतना भी आप याद रखेंगे। क्या बोलते हैं हम इसको, हैवी हाइड्रोजन भी बोलते हैं। और उसके बाद आगे आपका एच वन थ्री जिसको हम बोलते हैं ट्रिटियम या बोलते हैं ट्राइटियम, ठीक है। तो ये थोड़ा आपने याद रखा। अब यहाँ ordinary hydrogen H one one protium की मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे जनरल सेंस से जो बात, बात कही जा रही थी ना, यहाँ पे देखो जहाँ मैंने यहाँ अभी टिक किया neutrons are present in in the nucleus of all atoms, ये न्यूट्रॉन्स जो हैं वो आ, सभी एटम्स के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं, किसके अलावा, एक्सेप्ट दी हाइड्रोजन, कि हाइड्रोजन के अलावा ये बात हम कह रहे हैं कि हाइड्रोजन के एटम में बेटा न्यूक्लियस में neutron नहीं होता है। तो वो किस हिसाब से बताया जा रहा है, किस एंगल से बताया जा रहा है, बताई जा रही है ये बात, ये प्रोटियम के हिसाब से बताई जा रही है। क्योंकि मैं आपको बताता चलूँ कि जब हमको neutron का नंबर निकालना होता है तो neutron, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जब आपको किसी एलिमेंट के एटम में निकालने होते हैं तो उसका हमारे पास फार्मूला होता है मास नंबर। मास नंबर का जो आपको जनरल रिप्रेजेंटेटिव सिंबल होता है, रिप्रेजेंटेटिंग सिंबल होता है, वो हमारा ए होता है बेटा, और जो एटॉमिक नंबर का होता है वो होता है जेड। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हम निकालते हैं ए माइनस जेड। समझ आ रही है आपको बात? तो देखो यहाँ पर अगर प्रोटियम में हम यही चीज़ निकालें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो यहाँ मास नंबर जो है वन है प्रोटियम का और एटॉमिक नंबर जो है वो भी वन है, तो one minus one equal to कितना आएगा बेटा, जीरो आएगा। इसीलिए हम यहाँ पर कह रहे हैं कि एक्सेप्ट हाइड्रोजन, हाइड्रोजन इस प्रोटियम हाइड्रोजन, लेकिन वो भी आपने जहन में रखना है कि प्रोटियम जैसे नॉर्मल हाइड्रोजन में, जो ऑर्डिनरी हाइड्रोजन में जो है न्यूक्लियस में कोई भी neutron जो है वो प्रेजेंट नहीं होता है। क्लियर है? उसके बाद है in general a neutron is represented as N. हाँ, ये तो मैंने अभी लिख भी दिया, स्मॉल एन से हम इसको डिनोट करते हैं। अगर आपने neutron नंबर, जैसे मैंने अभी देखो फार्मूला बताया आपको मैंने, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स किस तरह से निकालते हैं, ए माइनस जेड निकालते हैं। मतलब ए का मतलब हो गया कि ये मास नंबर होता है, ठीक है, यानी एटॉमिक मास जिसको आप बोलोगे दूसरे लफ्ज़ों में, और जेड जो है वो है आपके पास कितना बेटा, एटॉमिक नंबर। तो ये एन जो है ये आपका क्या है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को हम किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल एन से, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, और ये फार्मूला भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि in general this neutron is represented by are represented as small n, the mass of an atom is therefore given by. देखो अब अगर एटम का, किसी भी एलिमेंट के एटम का अगर हमने मास निकालना है तो वो हम निकालते हैं by the sum of the masses of the proton and neutron. बच्चों अब तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स के बारे में आपको पता चला कि एटम के अंदर यूँ तो मोर देन 35 पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट वंस जो हैं वो होते हैं इलेक्ट्रॉन, वो होता है प्रोटॉन और वो होता है neutron, जैसे कि अभी हमने यहाँ पे आपको बताया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और neutron. लेकिन इन तीन में से जो ये दो होते हैं प्रोटॉन और neutron, यही रेस्पॉन्सिबल होते हैं एटम के मास के लिए। यानी जब आप किसी भी एलिमेंट के एटम का मास बताएंगे तो the atomic mass of an element is only and only due to the presence of the proton and neutrons in it. So electron never contributes, electron जो है वो कंट्रीब्यूट नहीं करता है for the atomic mass of an element. किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक मास के लिए इलेक्ट्रॉन कंट्रीब्यूट नहीं करता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है उसका चार्ज जो है वो नेगेटिव होता है, तो मास नेगेटिव नहीं होता है, ठीक है। तो mass of an atom is therefore given by sum of the masses of the protons and neutrons present in the nucleus of an atom. तो किसी भी एटम के न्यूक्लियस में कितने प्रोटॉन्स हैं, कितने न्यूट्रॉन्स हैं, उनका हम सम करते हैं। सम ऑफ द कितने नंबर, सॉरी कितने न्यूट्रॉन्स और कितने प्रोटॉन्स नहीं, बल्कि हम सम करते हैं मास ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, मास ऑफ द प्रोटॉन्स और मास ऑफ द न्यूट्रॉन्स का जो कि प्रेजेंट होते हैं in the nucleus of an atom. तो इस तरह से हम वहाँ पे एटॉमिक मास किसी एटम का कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी प्यारे बच्चों यहाँ पे न्यूट्रॉन्स के बारे में, जो कि एक थर्ड सब एटॉमिक पार्टिकल था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि इसको चैडविक नाम के साइंटिस्ट ने 1932 में जो है वो <clears throat> जेम्स चैडविक ने डिस्कवर किया है 1932 में, ठीक है। तो उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे हमको दिखाई दे रहे हैं प्यारे बच्चों कि इनको भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर ध्यान देते हैं, टॉपिक को अच्छे से समझते हैं, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप ये क्वेश्चन जो हैं वो खुद ब खुद भी कर सकते हैं। लेकिन चलिए मैं फिर भी आपको ये क्वेश्चंस करा लूँगा। Name the three sub atomic particles of an atom, क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन में? पेज नंबर ट्वेंटी नाइन के ही यहाँ पे सेक्शन 4.2.4 के फ़ौरन बाद जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, name the three sub atomic particles of an atom. तो इसका आंसर करेंगे आप इस क्वेश्चन नंबर वन का बेटा, क्वेश्चन वन का आंसर करेंगे the three sub atomic particles of an atom are, लिखेंगे आप पहले यहाँ पे द थ्री, ठीक है, sub atomic, the three sub atomic particles of an atom, of an atom are, वो क्या क्या हैं? एक है आपके पास इलेक्ट्रॉन, ठीक है, one is electron comma another is proton, electron, proton and neutron. Clear है, ये आपके क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो गया। उसके बाद आपको पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर टू इसी पेज नंबर 29 पे, यानी सेक्शन 4.2.4 याद रख लीजिए, न्यूट्रॉन्स वाले सेक्शन के फ़ौरन बाद। तो क्वेश्चन टू पूछा जा रहा है यहाँ पर helium atom has an atomic mass of four, यानी हीलियम जो एलिमेंट है इसका एटॉमिक मास जो है वो कितना है, फोर एटॉमिक मास यूनिट। आपको मैंने एटॉमिक मास जो है वो पीछे पढ़ाया है बेटा, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ यू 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 का मतलब है यूनिफाइड मास, और इसका इससे पहले हम इसको ए एम यू जो है वो इस्तेमाल किया करते थे इसके लिए, यानी जिसका मतलब है एटॉमिक मास यूनिट। तो इसको यूनिफाइड मास या एटॉमिक मास यूनिट भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है, या यूनिट मास बोल सकते हो। तो हीलियम का मास जो है वो कितना है, फोर एटॉमिक मास यूनिट है, चार एटॉमिक मास यूनिट है। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है, एंड साथ ही साथ में बताया जा रहा, जा रहा है, मैं क्वेश्चन को दोबारा से पढ़ता हूँ। Helium atom has an atomic mass of four atomic mass unit and two protons in its nucleus. देखो बच्चों, हीलियम के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है कि हीलियम का एटॉमिक मास जो है वो फोर एटॉमिक मास यूनिट है और इस हीलियम के न्यूक्लियस में जो है वो दो प्रोटॉन्स प्रेजेंट है। क्लियर है, ये इन्फॉर्मेशन गिवन है। अब पूछा जा रहा है एंड पे how many neutrons does it have, तो बताओ भाई इस हीलियम में कितने जो है वो न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। तो मैंने आपको नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स का फार्मूला अभी दिया, अगर आपने ध्यान रखा होगा तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आप फटाफट से कर लेंगे। आप लिखेंगे नंबर ऑफ, <clears throat> पहले आप लिखेंगे यहाँ पर गिवन क्या है, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर जब करेंगे आप लिखेंगे गिवन एटॉमिक मास। सबसे पहले आपको दिया है बेटा given atomic mass of helium equals to four atomic mass unit. उसके बाद लिखेंगे आप आल्सो आपको दिया हुआ है यहाँ पर कि number of protons, number of protons, number of protons in helium equals to two. और अब आप करेंगे therefore, therefore number of, therefore number of neutrons, therefore number of neutrons that is, जिसको हम मैथमेटिकली कैसे लिखते हैं सिंबॉलिक फॉर्म में स्मॉल एन से equals to <clears throat> number of neutrons N, वो भी कहाँ पे बेटा इन हीलियम इक्वल्स टू आएगा एटॉमिक मास, एटॉमिक मास जो है उसको हम ए से डिनोट करते हैं, माइनस एटॉमिक नंबर जिसको हम जेड से डिनोट करते हैं। तो हीलियम का एटॉमिक मास अभी अभी आपको मिला कि गिवन फोर है एटॉमिक मास यूनिट, और माइनस इसका एटॉमिक नंबर जो है वो है बेटा टू, ठीक है। एटॉमिक नंबर मैं आपको बताऊं, यहाँ पर आपको प्रोटॉन नंबर दिया था कि, कि हीलियम में जी दो प्रोटॉन्स हैं। बच्चों मैं आपको बता दूं कि प्रोटॉन नंबर ही किसी एटम का एटॉमिक नंबर कहलाता है, ठीक है। एक बार फिर से सुन लो, what is atomic number? Atomic number means proton number of an atom of element. तो जैसे यहाँ पर हीलियम का प्रोटॉन नंबर दो दिया गया है, इसका मतलब हीलियम का जो एटॉमिक नंबर है वो दो है। तो mass number minus atomic number, mass number चार, एटॉमिक नंबर इसका जो है वो दो है। तो फोर माइनस टू कितना आ गया आपके पास, टू। तो टू क्या मिल गया आपका answer, number of neutrons. It means hence the number of neutrons present in the nucleus of helium is equal to two आपका आंसर आ गया। तो होप कि आपको ये समझ में आ गया बेटा। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही करेंगे और होप मैं, मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये पूरा लेक्चर जो है वो समझ में आएगा, लेकिन वो तभी मुमकिन है अगर आप लेक्चर को फर्स्ट टू लास्ट देखेंगे और कंसंट्रेशन से देखेंगे, ठीक है। कंसंट्रेशन बनाए रखेंगे आप और फिर जाके आप देखेंगे यहाँ पे, तो डेफिनेटली मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको लेक्चर जो है वो समझ में आ जाएगा। और लास्टली आपको कहा, कहना चाहूँगा कि अगर आपको, मैं फोर्सेबली नहीं ये बात बताऊँगा आपको बेटा, <clears throat> ज़बरदस्ती नहीं बोलूँगा, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चे, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियो लेक्चर्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी जो है वो प्रेस कीजिए, ताकि फ्यूचर में मेरा जो भी वीडियो जो है वो अपलोड होता जाएगा वो उसका नोटिफिकेशन जो है वो आप तक भी पहुंचता जाएगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Good bye, take care, stay fit and stay safe.